नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। REET में आवेदन में आने वाली समस्याओं को लेकर बोर्ड ने विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए हैं। अगर आप REET का फॉर्म भर रहे हैं तो एक बार ये वीडियो अंत तक जरूर देखें, इसमें सारी समस्याओं का समाधान आपको बताया गया है। सबसे पहले मैं नज़र डालना चाहूँगा आज के सबसे प्रमुख समाचार पत्रों की सुर्खियों में। सबसे पहले आप यहाँ स्क्रीन पर एक न्यूज़ देख रहे हैं, दैनिक भास्कर की REET Guideline समस्याओं को दूर करने के लिए माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने Guideline जारी की, जिसमें REET से संबंधित सभी जानकारियाँ शामिल है। आवेदन पत्र करते समय सावधानी रखें, चालान बनने के बाद नहीं कर सकेंगे इसमें बदलाव, इसलिए सबसे पहले एक एक इंपॉर्टेंट स्टेप्स के बारे में आप जान लें। इसके अलावा हर स्टेप में कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है और क्या करना है, इससे संदर्भ में एक वीडियो मैं आपको अलग से उपलब्ध कराऊंगा। लेकिन अभी क्या सावधानी रखनी है, सिर्फ ई मित्र संचालकों के भरोसे न रहें। पिछली बार भी कई ई मित्र संचालकों की गड़बड़ी की वजह से कई अभ्यर्थियों को परेशानी का सामना करना पड़ा था। सबसे पहले आपके जो बारह सवाल यहाँ पर दिए गए हैं जिनकी समस्या आपके रजिस्ट्रेशन के समय आ सकती है। सबसे पहले कि REET 2021 के रजिस्ट्रेशन के लिए क्या करना है, Raj board dot Rajasthan dot gov dot in पर जाकर जनरेट फ़ी चालान फॉर REET 2021 पर क्लिक करना है। इसमें आपके जन्म तिथि और आपके नाम से संबंधित सारी चीज़ें सबसे पहले सेक्शन में दिखाई देगी। इसके अलावा दूसरे सेक्शन में परीक्षा का लेवल प्रथम और द्वितीय का आपको चयन करना है। आप ये ध्यान रखें कि फ़िलहाल बीएड वाले लेवल टू में और बीएसटीसी वाले लेवल वन में, और अगर बीएसटीसी वाले अगर बीए भी कर रखा है तो लेवल टू में भी वो आवेदन कर सकते हैं, लेकिन आप एक ही सब्जेक्ट या एक ही लेवल की तैयारी करेंगे तो बेहतर होगा। रजिस्ट्रेशन के बाद अपना नाम, पिता का नाम, जन्म स्थान और मोबाइल नंबर किस प्रकार बदल सकते हैं। देखिए आवेदन, ये जो सूचनाएं हैं आवेदक वो इसको पूरा ध्यान से पढ़ें और ध्यान से भरें, क्योंकि चालान जनरेट करने के बाद इसमें किसी प्रकार का संशोधन नहीं होने वाला। इसलिए अपना नाम, पिता का नाम और जन्म तिथि और मोबाइल नंबर ये पूरा ध्यान रखें। याद रखें मोबाइल वही होना चाहिए जो आपका हमेशा एक्टिव रहता है, जिस पर मैसेज आने की सुविधा हो। इसके बाद अगला सवाल है कि क्या आवेदन शुल्क जमा कराने के बाद लौटाया जाएगा, तो बिल्कुल नहीं। इसके अलावा क्लास का लेवल कौन सा सेलेक्ट करूं, देखिए लेवल का मतलब यह है कि लेवल फर्स्ट का मतलब एक से पाँच और लेवल सेकंड का मतलब छः से आठ है, और दोनों के लिए भी आप आवेदन कर सकते हैं, दोनों के लिए आप बोथ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप देखेंगे कि आवेदक अपना चालान कैसे जमा कराएं। चालान जमा कराने के दो तरीके हैं, या तो ऑनलाइन मोड पर ऑनलाइन करते हैं तो आप अपने डेबिट कार्ड से भुगतान कर सकते हैं, या फिर नेट बैंकिंग का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ऑफलाइन है तो फिर आपको एक चालान की कॉपी निकाल कर बैंक में जमा कराना पड़ेगा। तो सबसे ईजी आजकल ऑनलाइन मोड होता है। ऑनलाइन मोड आपको समय रहते ये फॉर्म भरना है। कई बार बैंक के साइट पर सर्वर की वजह से एक दो दिन आपका जो पेमेंट है वो दिखाई नहीं देता है, जनरेट नहीं हो पाता है। भुगतान संबंधी और भी कोई समस्या है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा अगला सवाल है कि आवेदन शुल्क कितना है, पाँच सौ पचास और सात सौ पचास रुपये आपको पता है पहले से।
चेक पेमेंट स्टेटस आप यहाँ देखेंगे। सबसे पहले आपका चालान अगर जनरेट भी हो गया है तो पोर्टल पर जाकर आप चेक चालान पेमेंट स्टेटस पर जाएंगे तो आपको चालान की ताज़ा स्थिति का पता चलेगा। सिर्फ चालान जनरेट होने मात्र से आपकी फ़ीस जमा हो ये ज़रूरी नहीं है, इसलिए इसमें विशेष ध्यान रखेंगे। और अगर रजिस्ट्रेशन और चालान नंबर भूल गए तो क्या करें, ऐसी स्थिति में आप जो है एक बार फिर से इसमें जानकारी भरेंगे और उसके बाद चालान नंबर फॉरगेट का ऑप्शन पर जाएंगे तो फॉरगॉट चालान नंबर और फॉरगॉट रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन से आप इसको रिट्राइव भी कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे कि रजिस्ट्रेशन के बाद application form kaise bhar सकता हूं। रजिस्ट्रेशन के बाद एक अलग से विकल्प दिखाई देगा आपको, fill application form for REET 2021, उस पर जाकर आपको रजिस्ट्रेशन करना है। अगले स्टेप में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप ये चीज़ें समझाने का प्रयास करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। ऑनलाइन आवेदन में फ़ोटो और साइन आपको पता है 20 से 100 के बी की साइज़ का फ़ोटो होना चाहिए और इसके अलावा 10 से 50 का आपका जे पी ई जी फॉर्मेट में आपका जो सिग्नेचर है वो होना चाहिए। प्रिंट आउट अगर चालान का आपने ले लिया है तो कोई बात नहीं है, वरना अगर प्रिंट आपने नहीं लिया तो रीप्रिंट कर सकते हैं। फॉर्म को भी रीप्रिंट करके और इसकी प्रति आप सुरक्षित रखें। आवेदन पत्र के समय अगर कोई समस्या आ रही है तो इसमें हेल्पलाइन नंबर वहाँ पर दिए हुए हैं। कई बार वो नंबर नहीं लगता है, मैंने एक दो बार ट्राई किया था पिछली बार, लेकिन अगर ऐसी कोई समस्या है तो आप लगातार ट्राई करते रहें। इसमें तीन चीज़ जो बड़े बदलाव किए गए हैं वो आप विशेष तौर से ध्यान रखेंगे। बीएड वाले लेवल वन में इस बार पात्र नहीं है, इसलिए लेवल टू के लिए आवेदन करें। सिलेबस में एक सबसे बड़ा बदलाव किया गया है, राजस्थान की कला, संस्कृति, इतिहास और भूगोल इसमें शामिल किए गए हैं, इसलिए अधिक जानकारी आप राजस्थान से संबंधित किताबें पढ़ें। पिछले सिलेबस की 2019-20 वाली किताब भी आप ज़रूर अरेंज कर लें। और इसके अलावा हमारा राजस्थान और राजस्थान अध्ययन नाम की पुस्तक जो पहले चलती थी और वर्तमान में हमारा राजस्थान है उसको ज़रूर देखें। कॉमर्स के जो कैंडिडेट्स हैं वो भी शामिल होने वाले हैं। इसके अलावा आप यहाँ देखेंगे कि अपने आधार नंबर इसमें सही नोट करें, मोबाइल नंबर भी जो भरा है उसको ढंग से भरें या अतिरिक्त मोबाइल नंबर भी सही रूप से आपको लिखना है। और विशिष्टता, अपने जो सब्जेक्ट की विशेषता है, जैसे आप सोशल स्टडीज़ से हैं तो एसएसटी और साइंस से है तो साइंस भरें। लोग जो भी जुड़े हैं वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान दबाएं ताकि लेटेस्ट अपडेट आप तक मिलती रहे। धन्यवाद, जय हिंद।